मद्य प्रदेश के जाबुआ में आज सुबह एक रेस्ट्राव में हुए एक धमाके में कम से कम 80 लोगों की मौत हो गई और दर्जनों लोग घायल हो गए हैं घटना जाबुआ से 60 किलोमीटर दूर ठांडला रोड पर एक होटल में हुई मुख्यमंत्री शिवराद सिंग चौहान ने मृतक के परिजनों को 2 लाक रुपए और घायलों को 50 हजार रुपए के मुआवज़े की घोशना की है वही राज सरकार ने इस हादसे के जाँच के आदेश दे दिये है विहार विधान सभा चुनावों के लिए इंडिये के घटक दलों के बीच सीटों के बटवारे पर सहमती बन गई है और आज शाम को इसकी आपचारिक घोशना की जाएगी शाम को भाशपाध्यक्ष अमित शाह की मौजूदगी में इसका आपचारिक एलान किया जाएगा सीटों के बटवारे को लेकर राम विलास पासवान की लोग जन शक्ती पार्टी उपेंद्र कुश्वाहा की राष्ट्रिय लोग समता पार्टी और जीतनराम माजी की हिंदुस्तान आवाम मोर्चा के बीच पिछले कुछ दिनों से बाचीत चल रही थी सीमा सुरक्षाबल और पाकिस्तान रेंजर्स के महानिदेशक स्तर की तीन दिन की बाचीत आज समाप्थ हो गई दोनों पक्षों ने वार्ता के संयुक्त रकार्ट पर हस्ताक्षर भी किये सीमा सुरक्षाबल के महानिदेशक ने कहा कि पाकिस्तानी शिष्ट मंदल के साथ बाचीत सद्भावपूर्ण, व्यवहारिक और भविशी के लिए उपयोगी रही केंद्रिये शहरी विकास और संसदिय कार्यमंत्री एम वेंकया नाइडू ने काफी समय से लंबित पड़े वस्तु एवम सेवा कर विदहक को पारित होना देश के अर्थवेवस्था के लिए बेहद जरूरी करार दिया उन्होंने कहा कि लोकतंत्र में सब को विरोध करने का अधिकार है लेकिन साथ ही संसद का कामकाज भी चलने देना चाहिए सिकंदराबाद से मुंबई जा रही दुरंतो एक्सप्रेस के गुलबर्ग के पास मरतूल में पटरी से उतर जाने के वज़ह से दो यात्रियों की मौत हो गई और 15 अनिक घायल हो गए दुरंतो एक्स्प्रेस के 9 डिब्बे पटरी से उतर गए इस बीच रेल मंत्री ने घटना की जाँच के आदेश जारी किये हैं घटना के कारणों की जाँच मद इक्षेत्र के रेल सुरक्षा आयुक्त द्वारा की जाएगी रेलवे ने मृतिकों के परिजनों को 2-2 लाख रुपए का मुआवजा और गंभी रूप से घायलों को 50,000 रुपए का मुआवजा देने की घोशना की है सौधी अरब के आतिहासिक मक्का मस्जिद में हुए क्रेन हादसे में मृतिकों की संख्या 107 हो गई है वहीं भारतिय विदेश मंत्राले ने बताया है कि मृतिकों में दो भारतिय भी शामिल है 15 आने भारतिय घायल है मालूम हो इस महीने के आखिर में शुरू होने वाली मुस्लिमों की हज यात्रा से चंद दिनों पहले सौधी अरब के आतिहासिक मक्का मस्जिद में शुकरवार को भयानक हादसा हो गया तेज धूल भरी आंधी की चपेट में आने से मस्जिद में जारी निर्माणकारे में लगी एक क्रेन के अचानक गिरने से 107 शक्धालूं की मौत हो गई अखिल भारतिय विद्यारती परिशद यानी ABVP ने दिल्ली विश्विद्याले चातरसंग चुनाओं में शांदार प्रदर्शन करते हुए सभी चार सीटों पर जीत दर्श की है ABVP ने लगातार दूसरे वर्ष सभी चारों सीटे जीती इन चार सीटों पर ABVP उम्मीदवार 4500 से आधिक मतों के अंतर से जीते चुनाओं में ABVP के सतिंदर आवाना, सनी, अंजली राणा और छत्रफाल यादों ने क्रमशाह, अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सचिव और संयुक्त सचिव पदों पर जीत दर्श की कालका से दो किलोमीटर की दूरी पर आज कालका शिमला स्पेशल टॉय ट्रेन पटरी से उतर गई इस हाथसे में दो विदेशी परेटकों की मौत हो गई, जबकि कई लोग घायल हो गए दसमें विश्य हिंदी सम्मेलन का आज शाम धोपाल में समापन हो जाएगा केंद्रिय ग्रीह मंत्री राजनात सिंग, विदेश मंत्री सुश्मा स्वराज और चतीस गड़ के मुख्य मंत्री रमन सिंग समापन सत्र में शामिल होंगे साथ साल के बेटे के डिंगू से मौत हो जाने पर दिल्ली में माबाप ने आत्महत्या कर ली दिल्ली के दो बड़े अस्पतालों ने बेड ना होने की दलील देकर बच्चे को भरती करने से मना कर दिया था दिल्ली के स्वास्त मंत्री सतेंद्र जैन ने इस घटना पर कुछ भी कहने से साफ तौर पर इंकार कर दिया स्वास्त मंत्री ने इलाज के लिए मना करने वाले दो अस्पतालों को कारण बताओ नोटिस जारी किया है सरकार ने डालों की उपलब्धता बढ़ाने और कीमतों पर काबू पाने के लिए और 5000 तन अरहर डाल आयात करने का निरणे लिया है पहली खेप इस महीने की 23 तारीख को पहुँच जाएगी खाद सचिव के अध्यक्ष्टा वाली समीति ने आयात करने वाली एजंसियों MMTC और Nafit से दालों की खुद्रा बिक्री के लिए राजियों और सफल केंद्रों से संपर करने के लिए कहा है सिंगापूर के प्रधार मंतरी ली शेन लूं की पीपल्स आक्शन पार्टी ने आम चुनावों में भारी बहुमत से जीत दर्श करते हुए एक बार फिर देश की सत्ता में वापसी कर ली है गोरतलब है कि पीपल्स आक्शन पार्टी देश की आजादी के बाद से ही सिंगापूर की सत्ता पर काबिज है जापान में मूसलाधार बारिश के कारण आई बार में कम से कम 25 लोग लापता हो गए है और एक लाग से अधिक लोगों को घर छोड़ने को मजबूर होना पड़ा है बारिश के वजह से नदियों के बांध तूट गए हैं जिससे कई घर पानी में बह गए और कई घर भूसखलन में तबाह हो गए बार ने पिछले 60 साल के रकॉर्ड को तोड़ दिया है लेंडर पेस ने अपनी स्विस पार्टनर मार्टीना हिंगिस के साथ यूएस ओपेन मिश्रित यूगल का खिताब जीत कर इतिहास रच दिया चौथी वरियता प्राप्त भारतिय स्विस जोडी ने फाइनल में अमेरिका के बेधानी मैटेक सैंस और सैम क्वेरी को 6-4, 3-6 और 10-7 से हराया और इस सत्र का तीसरा बड़ा खिताब मिलकर अपने नाम कर लिया यूएस ओपन में महिला एकल सैमी फाइनल में अब तक के सबसे बड़े उलट फेर में सरणा विलियम्स को संसनी खेज हार का सामना करना पड़ा है छे बार की यूएस ओपन चैंपियन और विश्यू की नमबर एक खिलाडी सरणा विलियम्स को बाहर का रास्ता दिखाया इटली की रॉबर्टा विंची ने पहली बार ग्रैंड स्लैम सेमी फाइनल में खेल रही विंची ने ये जीत 2-6, 6-4, 6-4 से हासिल की